जीवन की समस्या का हल आपकी जन्म कुंडली में छिपा है। जन्म कुंडली कायाकल्प को दिखाएं, समस्याओं का उचित उपाय पाएं। धन्यवाद।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। आज हम बात करने वाले हैं मेष राशि के बारे में। लाल किताब के अनुसार 2024 आपके लिए कैसा रहने वाला है। मेष राशि वालों, आपके लिए हम लाए हैं 2024 का भविष्यफल, वो भी लाल किताब की रहस्यमयी विद्या के अनुसार। हम आपको बताएंगे कि वर्ष 2024 आपके लिए कैसा रहेगा, व्यापारियों को फायदा होगा या फिर नुकसान, शादीशुदा लोगों के जीवन में कितना प्रेम रहेगा, सिम सिंगल हैं तो क्या डबल होंगे, आपकी सेहत वर्ष भर कैसी रहेगी, क्या सावधानियां रखनी होंगी, करियर और एजुकेशन के क्षेत्र में सफलता आपके पास होगी या दूर। साथ में महत्वपूर्ण बात है, आपकी आर्थिक स्थिति के वर्ष 2024 में क्या योग हैं, पैसा भरपूर आएगा या फिर जेब खाली रहेगी, कौन सा रंग आपके लिए भाग्यशाली रहेगा, किस रंग से आपको दूर रहना होगा, मेष राशि वालों के लिए वर्ष 2024 में कौन सा नंबर भाग्यशाली या लकी रहेगा, साथ ही कौन सा नंबर अनलकी रहेगा। आपकी मेष राशि है तो वर्ष 2024 में रहेगी आप पर गुरु की कृपा, लेकिन आपको राहु की चाल से बचकर रहना होगा। तीन कार्य ऐसे हैं जिसे आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, अन्यथा अगले वर्ष 2024 में आपकी परेशानी खड़ी हो जाएगी, फिर आपको इससे बच नहीं सकते। इसके अलावा भी बहुत सारी जानकारी हम आपको देंगे जो निश्चित रूप से आपके लिए काम की रहेंगी। मेष राशि वालों के लिए यह अच्छी बात है कि आपकी राशि से गुरु चांडाल की युति समाप्त हो गई है और अब आप पर बृहस्पति देव की विशेष कृपा रहेगी। तो आइए जानते हैं लाल किताब के अनुसार मेष राशि का भविष्य कैसा रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं कि आपके करियर के हिसाब से 2024 कैसा रहेगा। आपकी जन्म कुंडली के दसम भाव के स्वामी शनि की एकादश भाव में गोचर रहेगा, जिसके चलते करियर में आपको उन्नति होगी। शनि आपकी नौकरी में स्थायी तौर पदोन्नति लेकर आ रहे हैं। नौकरी पेशा है और मन में व्यापार करने की इच्छा है तो वर्ष 2024 आपके लिए अनुकूल है। आपको विदेश जाने के बहुत मौके इस वर्ष मिलेंगे। आपके काम के सिलसिले में आपकी व्यस्तता भी अधिक रहेगी। यदि आप नौकरी बदलने की सोच रहे हैं तो आप मार्च में यह निर्णय ले सकते हैं। बात करें अगर आपकी प्रतियोगिता और शिक्षा के बारे में तो वर्ष 2024 में छात्रों को उनकी मेहनत का फल मिलेगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता के योग बन रहे हैं, क्योंकि बृहस्पति आपके पंचम और नवम भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं। इस कारण आपको भाग्य का साथ मिलेगा। हालांकि आपको शनि के बुरे प्रभाव से बचने के लिए आचरण को शुद्ध बनाकर रखना होगा, अन्यथा करी कराई मेहनत असफल भी हो सकती है। यदि आप भ्रम को त्याग दें तो परीक्षा में आपका प्रदर्शन बेहतर रहेगा, क्योंकि राहु आप में भ्रम उत्पन्न करेंगे और आपके निर्णय लेने की क्षमता को कमजोर करेंगे। आपको सलाह दी जाती है कि आप अपनी मेहनत पर ही भरोसा और विश्वास रखें। बात करें अगर 2024 आपके व्यापार के लिए कैसा रहेगा तो अगले वर्ष 2024 में बृहस्पति की सातवें भाव पर दृष्टि और शनि की एकादश भाव में विराजमान होना अपने व्यापार को चार चांद लगा देगा। वर्ष 2024 में आप अपने व्यापार में नई ऊंचाइयां प्राप्त करेंगे। यदि आप लेबर, ठेकेदारी, शिक्षा, स्टेशनरी, पुस्तकें, यूनिफॉर्म, विवाह, इवेंट मैनेजमेंट से संबंधित कोई कार्य कर रहे हैं तो इस वर्ष विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। साझेदारी का व्यापार है तो उसमें थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। वर्ष 2024 में आपको अचानक से धन मिलने की संभावना भी है। हो सकता है कि यह पैतृक संपत्ति से मिले या पूर्व में किए गए निवेश से संभव हो। आपको अपने आचरण पर ध्यान देना होगा, अन्यथा आप किसी कानूनी पचड़े में फंसकर व्यापार में नुकसान भी उठा सकते हैं। मेष राशि के दोस्तों, बात करते हैं आपके प्रेम, रोमांस और पारिवारिक रिश्तों के बारे में। वर्ष की शुरुआत में पंचम भाव में दृष्टि से बृहस्पति का साथ मिलने से जो लोग सिंगल हैं उन्हें प्यार मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद शनि महाराज पूरे वर्ष कुंभ राशि में रहकर आपके पंचम भाव को पूर्ण दृष्टि से देखेंगे, जिसके चलते प्रेम और दाम्पत्य जीवन में थोड़ी बहुत खटपट रह सकती है, लेकिन यही बात रिश्तों को मजबूत भी करेगी। हालांकि आपको अपने जीवन साथी के सेहत का ध्यान रखना होगा। अगले वर्ष आप अगस्त से अक्टूबर के बीच परिवार के साथ घूमने का प्लान बना सकते हैं। अब आइए दोस्तों, आपकी सेहत के बारे में जानते हैं। 2024 में आपकी सेहत किस प्रकार से रहेगी, तो सेहत की दृष्टि से यह वर्ष मिश्रित परिणाम देने वाला रहेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जहां आपकी सेहत को सुधारने का काम करेंगे, वहीं राहु बिगाड़ने का कार्य करेगा। ऐसे में जरूरी है कि खान पान पर विशेष ध्यान देना होगा, अन्यथा कोई गंभीर रोग भी हो सकता है। बेहतर होगा कि आप शुद्ध सात्विक भोजन को अपनाएं। बुखार, एलर्जी, सिरदर्द, दांत दर्द, पेट संबंधी रोग और उच्च रक्तचाप से बचकर रहें। अब आइए आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में जानते हैं। तो मेष राशि के दोस्तों, आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो वर्ष 2024 उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है, क्योंकि शनिदेव जहां आपको ग्यारहवें भाव में रहकर धन प्रदान करते रहेंगे, वहीं बारहवें भाव में बैठा राहु खर्चे भी निकालता रहेगा। इसलिए हमारी सलाह है कि सट्टा बाजार या शेयर बाजार का कार्य कर रहे हैं तो संभल कर करें। हालांकि बृहस्पति और भाग्य की कृपा से आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा, लेकिन राहु के कारण आपको अपनी और परिवार की सेहत का ध्यान भी रखना होगा, अन्यथा बचत का जो भी आपके पास धन आएगा वह अस्पताल में खर्च हो सकता है। अब आइए दोस्तों, लाल किताब के उपाय के बारे में जान लेते हैं कि आपको कौन-कौन से उपाय करने चाहिए जिससे जो भी आपके पास या आपके जीवन में मुसीबत और परेशानी आने वाली है उससे आपको छुटकारा मिल सके। अब आपको बताने जा रहे हैं कुछ खास उपाय। ये लाल किताब के उपाय हैं और केवल मेष राशि वालों के लिए हैं। जो पहला उपाय है उसके अनुसार आपको सप्ताह में एक दिन व्रत रखना चाहिए, कोई सा भी दिन नहीं, एक खास दिन। तो मेष राशि वालों को गुरुवार का व्रत रखना चाहिए, क्योंकि इस वर्ष गुरु को खुश रखना है, क्योंकि यही ग्रह आपका भाग्य विधाता है, या दूसरे शब्दों में कहें तो भाग्य को बदलने वाला ग्रह है। साथ ही एक और आसान उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, रोजाना यानी प्रतिदिन आपको पीले रंग का तिलक लगाना चाहिए, इससे आपका गुरु और भी ज़्यादा बलवान होगा और आपके ऊपर अच्छी कृपा दृष्टि बनाए रखेगा। दूसरा उपाय है, यह भी आसान उपाय है, प्रतिदिन सूर्योदय से पूर्व उठकर उगते हुए सूर्य को अर्घ्य देना। इससे आपको नौकरी में विशेष लाभ मिलेगा। यदि सरकारी नौकरी है या राजनीति से संबंध रखते हैं तो आप पदोन्नति प्राप्त करेंगे।
दोस्तों, तीसरा उपाय है, आपकी जब भी इच्छा हो तब वर्ष में कम से कम दो बार आप चंडी पाठ जरूर कराएं। इससे आप पर आने वाले संकट दूर ही रहने वाले हैं। इस दौरान जो भी राहु के कारण आपको परेशानी होगी तो अगर आप चंडी पाठ का आयोजन करते हैं तो ऐसा आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होने वाला है। इसके साथ ही प्रतिदिन श्री गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ भी करना चाहें तो कर सकते हैं। इससे आपको व्यापार में अद्भुत लाभ मिलेगा। फर्क कुछ दिनों में ही आपको महसूस होने लगेगा। एक और आसान उपाय है, वैसे तो सभी को प्रतिदिन हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए, लेकिन यदि मेष राशि वाले वर्ष 2024 में हनुमान चालीसा प्रतिदिन पढ़ेंगे, क्योंकि मेष राशि के स्वामी मंगल हैं और राहु के प्रकोप से बचने के लिए हनुमान चालीसा पढ़ना आपके लिए बहुत ही आवश्यक हो जाता है। अब आइए दोस्तों जान लेते हैं कुछ खास जानकारी जैसे भाग्यशाली अंक, तारीखें और रंग के बारे में। वर्ष 2024 में आपका भाग्यशाली अंक 6 और 9 है। भाग्यशाली जो डेट है वो है 6, 9, 15, 18, 24 और 27। इस दिन विशेष कार्य करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। 8 तारीख से जरा आपको इस दौरान बच के रहना होगा। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य या फैसला आप 8, 17 और 26 तारीख को बिल्कुल भी ना लें। आपका भाग्यशाली कलर नीला और पीला है, लेकिन काले और कत्थई कलर से आपको बचना भी चाहिए। आपको 3 कार्य नहीं करने चाहिए। पहला है जुआ खेलना, दूसरा शराब पीना और तीसरा झूठ बोलना। इसी के साथ ही आपको शनि और राहु के मंदे कार्य से इस साल बच के रहना होगा। जो भी राहु और शनि के कार्य हैं उन कार्यों को बिल्कुल ना करें। सेहत और रिश्तों का इस दौरान आपको खास ध्यान रखना होगा, क्योंकि बारहवें भाव में आपके राहु गोचर कर रहे हैं इस साल 2024 में, तो आपको इन इन दोनों चीज़ों से ज़्यादा परेशानी देखने को मिल सकती है, इसलिए इनके कामों से दूरी बनाकर रखें। तो मेष राशि के दोस्तों, ये था आपका लाल किताब के अनुसार 2024 में राशिफल। दोस्तों, आपको राशिफल अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के बीच में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं, जय श्री राम।